हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप सभी के लिए मैं ऑड मैन आउट यानी मेंटल एबिलिटी के अंतर्गत ऑड मैन आउट के क्वेश्चंस लेकर आया हूं। कल हमने पेपर कटिंग के क्वेश्चन कर लिए, ठीक है। मैंने कमेंट बॉक्स में आपसे पूछा था कि आपको किस सेक्शन में मेंटल एबिलिटी के किस सेक्शन में दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो किसी बच्चे कमेंट आए कि हमें मिरर से संबंधित चाहिए, ठीक है। किसी बच्चे कमेंट आए ऑड मैन आउट हमें समझ नहीं आ रहा है। तो मैंने आज ऑड मैन आउट से संबंधित आपके लिए क्वेश्चन बनाए हैं। उसके बाद मैं धीरे से मिरर इमेज और जिस भी सेक्शन में आपको डाउट आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको मेंटल एबिलिटी के जो सबसे ज्यादा पोर्शन तो मेंटल एबिलिटी का आता है ना, चालीस क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको जिस भी सेक्शन में दिक्कत आ रही है, जिससे संबंधित क्वेश्चन आपको करने में दिक्कत आ रही है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। और जितने भी क्वेश्चंस मैं अभी कराऊंगा सबको आपको लाइन से लिखना है आपके अनुसार। पहले मैं जैसे ही क्वेश्चन दिखाऊंगा आपको अपने मन से आंसर लिखना है, बाकी आंसर तो मैं बताऊंगा ही, ठीक है। अपने मन से आप क्या आंसर लगा रहे हैं वो भी मुझे बताना है और कमेंट बॉक्स में सभी को लिखना है, ठीक है। सभी वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि सभी पढ़ाई कर सकें, ठीक है। पहला क्वेश्चन है ऑड मैन आउट, मतलब क्या हो रहा है बेटा ऑड मैन आउट? तो यहां क्या हो रहा है कि असंगत को अलग करना है। देखिए बाकी जो तीन होंगे बेटा वो सेम होंगे, किसी ना किसी प्रकार से संबंधित होंगे, तो कोई एक होगा जो बिल्कुल अलग होगा, उसको हमको अलग करना है। देखिए भिन्न आकृति चुने, ऑड मैन आउट जो बोल लीजिए आप, तो आपको एक अलग चुनना है, ठीक है। अब बताइए इसमें से चारों, देखिए बाकी तीनों बेटा देखिए मैसेज कम्युनिकेशन से संबंधित दिख रहा है आपको, option B, option C, option D, तीनों ये तीनों जो है कम्युनिकेशन संबंधित। हमको तो ऑड मैन आउट अलग चुनना है ना, असंगत जो बाकी तीनों से अलग है। देखिए चाय कॉफी जो भी बोल लीजिए, ठीक है, तो ये क्या है अलग है सबसे, तो क्या हो गया ऑप्शन ए। और आप सभी को भी कमेंट में लिखकर बताना है कि कौन सा आपका क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। ऑप्शन ए सही हो गया, अलग है सबसे। नेक्स्ट देखिए सेकंड क्वेश्चन है, इसमें क्या अलग लग रहा है आपको? याद कीजिए क्या बताया था, पेपर फोल्डिंग या पेपर कटिंग में क्या होता था, बराबर चार भागों में। देखिए ये एकदम बराबर चार भागों में बटा हुआ है, ये देखिए यहां देखिए, यहां देखिए, यहां देखिए, चार भागों में एकदम बराबर बटा हुआ है। यहां देखिए ये भी एक दो तीन और चार, चार बराबर भागों में ये भी बटा हुआ है। अब यहां देखिए ये भी चार भाग बराबर भागों में बटा हुआ है। इसको देखिए, ये देखिए ये दोनों बराबर हैं लेकिन ये दोनों बराबर नहीं है। तो टोटल चारों जितने भाग बन रहे हैं सभी भाग बराबर होने चाहिए ना। तो यहाँ जो फोर्थ ऑप्शन है ऑप्शन डी है, इसमें बराबर नहीं है, बाकी तीनों में बराबर है लेकिन इसमें नहीं है। तो कौन सा आंसर सही होगा अपना? ऑप्शन डी सही होगा, ठीक है, ऑप्शन डी। आप सभी का क्या आंसर आ रहा है और समझ आ रहा है या नहीं मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। चलिए ये आपके लिए होमवर्क तो नहीं, लेकिन आप सबसे पहले आंसर लगाइए। लॉजिक मैं आपको बताऊं उससे पहले आपको लॉजिक आ जाना चाहिए, ठीक है। धीरे धीरे मैं आपको ऐसा प्रिपेयर कर दूंगा कि आप देखिए एग्जाम हॉल में जाने से पहले आपको सब एक एक लॉजिक आता हुआ रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। बताइए इसमें क्या हो रहा था, 90 डिग्री का कॉन्सेप्ट, ठीक है, 90 डिग्री या फिर 90 अंश का कोण बन रहा है। देखिए यहां से यहां 90 डिग्री का, 90 डिग्री का सीधी रेखा, ठीक है। ये देखिए ये 90 डिग्री का कोण नहीं है तो ये हो गया अलग, बाकी तीनों सेम। ऑप्शन डी हो गया हमारा करेक्ट आंसर। ऑप्शन जो क्वेश्चंस अपना तीन है उसका भी ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट, ये देखिए तो सिंपल सा है ना, केवल एक अंक में ही माइनस है, बाकी सब तो प्लस है ना, पॉजिटिव। क्या पता है किसी, अगर सामने कुछ नहीं है मतलब प्लस लगा है ना, सामने कुछ नहीं मतलब प्लस है, तो इसके सामने तो अलग से माइनस लिखा हुआ है ना, तो ऑप्शन बी करेक्ट है अपना। कौन सा अलग, कौन सा जो अलग है वही सही है, ऑप्शन बी। यहां माइनस दिख रहा है, ठीक। नेक्स्ट, ये देखिए तो सिंपल सा है, स्फीयर गोला है, बताइए क्यों अलग है, कौन सा अलग है, कौन सा सही है। देखिए ये परफेक्ट गोला नहीं है बेटा, परफेक्ट गोला नहीं है, ये थोड़ा ऐसा है, ये ऊपर की तरफ है, ठीक है, ये देखिए ये भी ऐसा है, ठीक है, पूरा परफेक्ट गोला नहीं है ये। क्लियर दिख रहा है? एक बार आपको फिर से मिटा के दिखा दूं क्या मैं, ठीक है। देखिए अब, और ये देखिए क्लियर एकदम परफेक्ट गोला है, तो ऑप्शन ए। बाकी तीनों परफेक्ट गोले नहीं है, ऑप्शन ए परफेक्ट गोला है, तो ऑप्शन ए क्या होगा बेटा, करेक्ट होगा क्वेश्चन फोर्थ का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब इस पे बताइए मुझे, इस पे बहुत कम बच्चों का आंसर सही आएगा मुझे लगता है, ठीक है। कॉन्सेप्ट देखिए आप, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, अब मुझे लॉजिक भी आप सभी बताएंगे, ठीक है। मैं तो आपको बताऊंगा ही, उससे पहले आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप लिख देंगे, ठीक है। देखिए क्या हो रहा है, आमने सामने की जो संख्या है वो सेम है। सेम कहने का मतलब इवन और ऑड, इवन का मतलब क्या होता है, सम संख्या, ठीक है, ऑड मतलब क्या, विषम, ठीक है, विषम संख्या। अब सम संख्या किसे कहते हैं, जो किससे, कौन कौन सी संख्या बताइए, बोलिए, दो चार छह, ठीक है। देखिए तो ये संख्या क्या है बेटा, एक तीन पांच, ये सब क्या विषम संख्याएं हैं, जो दो से विभाज्य नहीं और बाकी दो से विभाज्य हो सम संख्या, ठीक है। आमने सामने की संख्या एक और तीन, ये तीनों के, ये दोनों क्या है, ऑड है, ठीक है, आमने सामने की संख्या ऑड है मतलब सेम है, ठीक है। पांच सात ये भी ऑड है, आमने सामने की संख्या भी ऑड है, ठीक है, ये भी ऑड है मतलब, ठीक है। यहां देखिए ये इवन है और सामने वाली संख्या इवन है, इवन, ठीक है, इसको थोड़ा वो कर लिया जाए छोटा, ठीक है। ये देखिए ये आठ इवन है, दो से विभाज्य है, ये दो तो इवन है ही है, ठीक है, तो ये भी इवन, आमने सामने की संख्या इवन है मतलब सेम है। ये देखिए तीन ऑड है, ये भी ऑड है, तो ये भी ऑड मतलब आमने सामने की सेम।
यहां देखिए ये बेटा क्या है, इवन है चार और लेकिन ये पांच ऑड है, तो ये बिल्कुल अलग हो गया। ये तो है इवन है, ये क्या है, ये ऑड है, ये भी ऑड है, तो ये ठीक है, लेकिन ये यहाँ पे क्या हो गया, अपनी जोड़ी गलत बन गई, ठीक है। यहाँ देखिए ये ऑड है, ये भी ऑड है, ये ऑड है, ऑड है, मतलब आमने सामने की सेम होनी चाहिए, इवन और ऑड का कॉन्सेप्ट है। लेकिन ऑप्शन थ्री में एक ऑप्शन में क्या हो रहा है, चार क्या है, इवन है और पांच क्या ऑड है, तो यहाँ पे अलग हो गया, तो ऑप्शन कौन सा अपना, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। इवन और ऑड का कॉन्सेप्ट लग रहा है, ठीक है। आमने सामने सेम होना चाहिए, अगर इवन है तो इवन ही होना चाहिए, ऑड है तो ऑड ही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक इवन है आमने सामने, देखिए ये इवन है, ये ऑड है, इसीलिए ऑप्शन सी पांचवे का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए बताइए मुझे इसमें क्या अंतर है, इसमें भी आपको ऐसा लग रहा है क्या, वोवेल ऑफ कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट का है क्या, बताइए, स्वर और व्यंजन का कॉन्सेप्ट है क्या, वोवेल और कॉन्सोनेंट, बोलिए बोलिए क्या आ रहा है। देखिए क्या हो रहा है, सीधी रेखा, सीधी रेखा से बन मिलकर बना, जैसे ए है ऐसा था बेटा, ठीक है, उसको ऐसा ऐसा कर दिया गया, ऐसा था, ठीक है, उसको ऐसा है, वो भी सीधी रेखा ही है ना, तो ऐसा था उसको ऐसे कर दिया गया। सब देखिए ये सीधी रेखा से बना है, जी हाँ। एम भी सीधी रेखाओं से बना है, हाँ, उसको ऐसे कर दिया गया, ये भी सीधी रेखा, आई भी सीधी रेखा, बी सीधी रेखा से बना है क्या, नहीं ना, ये तो बी का सिर्फ एक लाइन, फिर ऐसा राउंड है ना, देखिए सीधी रेखा से मिलकर नहीं बना है, तो क्या होगा, ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ऑप्शन डी। बाकी तीनों सीधी रेखाओं से मिलकर बना है, और बाकी ठीक है, बाकी तीनों क्या है, सीधी रेखाओं से मिलकर बनी हुई आकृति है बोलिए, या फिर अक्षर है, लेटर्स हैं, ठीक है। और जो बी है वो सीधी आकृतियों से नहीं बना, सीधी रेखा से नहीं बना। नेक्स्ट है, देखिए एक स्क्वायर उसके अंदर एक, एक ट्रायंगल उसके अंदर एक, एक यहाँ पे स्फीयर समझिए गोला उसके अंदर एक, तो बच गया। इसमें क्यों अलग से दो है, ये इसको कुछ अलग करना था क्या? यहां जब एक के अंदर एक है, यहां भी एक के अंदर एक है, यहां भी एक के अंदर एक है, तो ऑप्शन सी को क्यों अलग करना है, क्योंकि उसको चुनना है ना हमको, एक तो अलग करना था, तो ऑप्शन सी अलग हो गया, ऑप्शन सी अलग हो गया ना, यहां दो है अंदर, सिंपल सा कॉन्सेप्ट, ऑप्शन सी करेक्ट है। आपको नंबरिंग डालना है प्रॉपर। ऑप्शन पहले क्वेश्चन का क्या ऑप्शन आ रहा है, कौन सा कौन सा आंसर है, दूसरे का कौन सा आंसर है, तीसरा, ऐसी जितने भी क्वेश्चंस मैं कराऊं आपको, ठीक है। इसको बता दीजिए तो सिंपल सा है, देखिए सिंपल सा है, ये देखिए तीरंदाजी, आर्चरी, समझिए तीरंदाजी संबंधी, ये है बेटा आपका शतरंज, ठीक है। और ये जो कार्डबोर्ड वाला नहीं आता, जो पैटर्न को कंप्लीट करना रहता है जोड़ के, वो वाला खेल है। मतलब तीनों क्या हो रहा है, स्पोर्ट, कोई ना कोई किसी प्रकार के खेल से संबंधित है, ठीक है। लेकिन ये क्या है, ये तो कॉफी है ना, कॉफी बोल लीजिए, चाय बोल लीजिए, कुछ भी हो, ये अलग हो गया ना, खेल से संबंधित नहीं है ना, तो क्या हो गया, ऑप्शन सी आपका सबसे अलग है, ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट पे आते हैं, अब फिर से अलग चुनना है हमको। देखिए ये तीनों क्या है, नट बोल्ट है, मैकेनिक्स, मैकेनिक्स सामान जो होता है उससे संबंधित है, देखिए, ठीक है, मैकेनिक्स सामान कसने में काम आता है, ये नट बोल्ट है, ठीक है। ये तीनों क्या होगा, मैकेनिक्स मैकेनिक्स संबंधित है, ठीक है। ये क्या है, तो घड़ी है ना, तो ये अलग हो गई सबसे।
ठीक है, सबसे अलग कौन से? सबसे अलग ऑप्शन ए। नेक्स्ट, अच्छा हो गया क्या? तो आपको जितने भी क्वेश्चन मैंने कराए सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको बताने कमेंट बॉक्स में सीक्वेंस वाइज, ठीक है। ऑड मैन आउट बस ऐसे ही होता है कि क्या असंगत मतलब तीन किसी न किसी तरीके से संबंधित रहेंगे, उसमें से एक आपको अलग चुनना है, ठीक है। ये बेटा सैनिक अल्फा कोर्स, जो sainik school 2024 के लिए बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए हमारा सैनिक अल्फा बैच है। जो नवोदय विद्यालय 2024 मतलब जो अभी क्लास फोर्थ में बच्चे उनके लिए हमारा नवोदय अल्फा का बैच है। साथ में जो अभी 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, 2023 के लिए हमारा अर्जुन बैच है, जिनका एग्जाम अभी 29 अप्रैल को होने वाला है, उनके लिए अर्जुन बैच है। उसको लेकर आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं। उसमें कंप्लीट लेक्चर्स मिलेंगे, प्रॉपर गाइडेंस आपको और चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेंगे, तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप तैयारी कर सकते हैं। आपको द्रोण स्कूल का ऐप में मिल जाएगा, प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल करना है, ठीक है। उसका जितने भी कोर्सेज के बारे में बताया सभी कोर्सेस आपको मिल जाएंगे। आप alpha coupon, alpha ten, alpha ten coupon code use कीजिए, A L P H A one zero coupon code use करेंगे तो जितने भी कोर्सेस मैंने बताए सब पर आपको 10% की छूट मिलेगी, ठीक है। अगर आपको कोर्स से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आ रही है, जानकारी चाहिए तो आप six two six zero three double eight three six one पे कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ये हमारा Telegram group है Navodaya underscore Sainik underscore class six, तो नवोदय सैनिक दोनों वाले जो क्लास सिक्स के बच्चे हैं ज्वाइन कर सकते हैं। नाइन्थ के लिए भी उसी प्रकार का Navodaya underscore Sainik underscore ninth, तो डायरेक्ट टेलीग्राम में सर्च करके आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में ऐसा करूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, ताकि आप वहां से भी डायरेक्ट ज्वाइन कर सके, ठीक है। तो आज मैंने ऑड मैन आउट पढ़ा है, आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि मेंटल एबिलिटी के अंतर्गत कौन सा सेक्शन आपको समझ नहीं आया, ठीक है। और sainik school वाले बच्चों का जो इंटेलिजेंस, जो वर, नॉन वर्बल के अंतर्गत ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं चार से, इस बार का भी जो 25 क्वेश्चन आते हैं ना टोटल, लगभग 5 से 6 क्वेश्चन पूछेगा इस बार, ठीक है। तो आपको भी करना है, मतलब उससे संबंधित पढ़ाई करनी करते रहना, ठीक है। और बाकी वर्बल जो आएंगे मैं आपको बीच में वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा, ठीक है। किस सेक्शन में दिक्कत आ रही है कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके लिए उससे संबंधित वीडियो बना दूंगा, ठीक है। मिलते हैं फिर इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।